अगर दोस्तों आप लोग चैनल में मतलब आपका जो YouTube channel होगा सारी चीज़ें भर लेते हैं अच्छी तरीके से, तो आपका YouTube channel जो वायरल, आपकी जो वीडियो होती हैं, पोस्ट वगैरह होती हैं, वो वायरल होने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि YouTube channel kaise create करते हैं 2023 का सही तरीका क्या है। तो आप लोग पूरी video में बने रहें, तभी आप लोग जान पाएंगे कि 2023 में YouTube channel को कैसे बनाया जाता है न्यू। तो पूरी video में आप लोग बने रहें दोस्तों, तभी आपको पता चल पाएगा कि YouTube channel को कैसे create करें। व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं Shabaz Dvr, आपके लिए फिर से एक नई video लेके आया। दोस्तों आज की video में बताने वाला हूं, अगर आप लोग भी सोच रहे हैं कि नया YouTube channel बनाएं तो दोस्तों इस video में आप लोग बने रहें। एक एक स्टेप में बताने वाला हूं YouTube channel आप लोग किस तरह से सही तरीके से बना सकते हैं। तो पूरी video में आप लोग बने रहें, तभी आप लोग जान पाएंगे। दोस्तों अगर आप लोग तरीका जान जाएंगे कि YouTube channel kaise banaye, उसमें क्या-क्या चीज़ें भरनी पड़ती हैं, क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ती हैं, तो सारी चीज़ें अगर आपको पता चल जाएंगी तो दोस्तों आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा करना और 1000 का सब्सक्राइब करना। तो आप लोग ये वीडियो देखिए, तभी समझ पाएंगे आप लोग। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ऐसे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। बोल दिया तो बोल दिया।
सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर में जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पे youtube को सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको ये देख लेना है कि आपका youtube अपडेट है या नहीं है। अगर आपका अपडेट नहीं है तो अपडेट कर लीजिए और फिर आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों जिस जीमेल आईडी से आपको अपना YouTube channel को create करना है, बनाना है, वो वाली आईडी यहाँ पे आप लोग लॉगिन कर लेंगे। करने के बाद आपको जो प्रोफाइल साइड में कोने पे दिख रही है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको your channel में जाना है। चैनल में जाने के बाद मैं आपको सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, तो आप लोग वीडियो छोड़ के मत जाइएगा। तो नीचे दोस्तों आपको नज़र आ रहा होगा नीला नीला क्रिएट। तो दोस्तों ये क्या होता है, इसमें आपको YouTube channel बनाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप लोग कोई सी वीडियो अपलोड कर देते हैं, शॉर्ट वीडियो, तो आपका जो चैनल होता है वो ऑटोमेटिक बन जाता है। लेकिन उसमें कुछ चीज़ें आपको भरनी पड़ती हैं, जैसे आपका चैनल को वेरीफाई करना पड़ता है, चैनल किस चैनल से मतलब रिलेटेड से भरनी पड़ती हैं सारी चीज़ें। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, तभी आपका पूरा कंप्लीट 2023 का चैनल बन पाएगा बढ़िया। अगर दोस्तों आप लोग चैनल में मतलब आपका जो YouTube channel होगा सारी चीज़ें भर लेते हैं अच्छी तरीके से, तो आपका YouTube channel जो वायरल, आपकी जो वीडियो होती हैं, पोस्ट वगैरह होती हैं, वो वायरल होने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपल क्रिएट पे जाना है। क्रिएट पे जाने के बाद यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। यहाँ पे आपको एक शॉर्ट वीडियो डाल देनी है या फिर आपको वीडियो अपलोड कर देनी है। तो आपको सिंपल यहाँ पे ये चीज़ कर लेना है। करने के बाद आपको ये साइड में मैनेजर वीडियो लिख के आ रहा है और फिर ये सबसे कोने में लिख के आया पेंसिल का आइकन बन के आ रहा है। आने इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आपका जिस जीमेल से नाम है, मतलब जिस जीमेल का आपका नाम है, अगर वही नाम आप लोग रखना चाह रहे हैं तो रख लीजिए, वरना यहाँ से आप लोग नाम को चेंज कर पाएंगे दोस्तों। यहाँ से आप अच्छा सा नाम चूज़ कर लेंगे। तो मैं यही कुणाल वर्मा ही सिलेक्ट रहने देता हूँ, क्योंकि जिसका जिसने ये चैनल बनाने के लिए दिया है उसका नाम यही है, उसने कहा था यही नाम रखना, तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। फिर आपको क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे बहुत ख़ास बात आपको याद रखनी है। यहाँ पे जो ये नीचे वाला ऑप्शन आ रहा है हैंडल, तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, एक हैंडल बना लेना है। जैसे इंस्टाग्राम का यूज़र नेम होता है, अगर कोई इंसान आपको इंस्टाग्राम पे आपके यूज़र से सर्च करता है तो आप सबसे ऊपर आ जाते हैं और आपके सिवा कोई नहीं आता है। तो यहाँ पे आपको अच्छा सा यूज़र नेम अपना ऐड कर लेना है जिसमें हैंडल लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप लोग डाल लेंगे। डालने के बाद अगर कोई इंसान अपना आप, आप यूज़र नेम जिस तरीके से ये देंगे, अगर कोई सर्च करता है यूट्यूब पे तो आपका चैनल सबसे ऊपर आएगा, आपके सिवा किसी का नहीं आएगा। ठीक है, ये चीज़ आपको भर लेनी है। फिर आपको दूसरे नंबर पे आपके चैनल का यूआरएल मिल जाएगा, तो यहाँ से आप लोग भेज सकते हैं किसी के पास भी। फिर दोस्तों ये जो चौथी चीज़ है ये बहुत ही मायने वाली बात है, इसको समझिए थोड़ा सा। दोस्तों यहाँ पे आपको हज़ार वर्ल्ड का कुछ आपको ऐसा लिखना है, क्योंकि जैसे आप लोग ब्लॉगिंग करते हैं तो ब्लॉगिंग के बारे में यहाँ पे लिखना है, टेक के अच्छी वीडियो बनाते हैं तो आपको टेक के बारे में लिखना है। चैनल से मतलब जिस आ, मतलब जिससे वीडियो आप डालते हैं, जिससे रिलेटेड वीडियो डालते हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको लिखना है। आप जितने भी वर्ल्ड में लिख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया ये चीज़ है, ठीक है। फिर आपको क्या कर देना है, अच्छी सी आपको डीपी लगाने के बाद यहाँ पे इसको सेव कर देना है, आपका YouTube channel create हो जाएगा। तो दोस्तों डीपी आप लोग अच्छे लगाना है, और ये जो पीछे का बैनर है ये भी मैं आपको अगली video में बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग बैनर को बना के लगा सकते हैं, और साथ में ये भी बताऊंगा कि अपने चैनल को वेरीफाई करते हैं, चैनल create करने के बाद आप किस तरह से अपने चैनल को वेरीफाई कर सकते हैं सही तरीके से। तो दोस्तों आज की video में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि ऐसे रिलेटेड video मैं आपके लिए लेता रहता हूँ। अब मिलेंगे अगली video में।